आज मैं आप सभी के लिए बिल्कुल चटपटा जटपट बनने वाला बिना तेल का नया नाश्टा लेकर के आ गई हूँ जिसे आप घर में मिलने वाली कुछ ही चीजों से जटपट से बना कर तयार कर सकते हैं खाने में बहुत ही ज़या चटपटा और टेस्टी लगता है ये नाश्टा पर वीडियो पर जानने से पहले अगर अभी तक आपने मिलने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जटपट से सब्सक्राइब कर लें साथ ही अगर वीडियो पसना है तो वीडियो को लाइक शेर करना है बिल्कुल न भूलें तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए मैंने आपे देड़ कप बेसन ले लिया है बेसन को एक बाउल में निकाल लेंगे अब हम इसमें कुछ सबसियां आड़ करेंगे जैसे कि मैंने आपे लिया है आदा कप बारी कटीवी शिमला मिर्च साथी आड़ कर देंगे आदा कफी बारी कटीवी गाजर आधा कब बारी कटी भी प्याज और साथी में आड़ कर देंगे आधा कफी बारी कटावा हरा धनिया अब मैं इसमें आड़ कर दूंगी एक मेडियम साइस का ग्रेट किया वालू ये कच्चा अलू है जिसे मैंने ग्रेट करके अच्छे से धोकर निचोड कर लिया है कच्चे अलू का फ्लेवर इस नाश्टे में बहुत ही बड़िया फ्लेवर देता है अब हम कुछ मसाले आड़ कर लेते हैं जैसे कि दो चोटे चमच में यहापे धनिया पाउडर आड़ करी हूँ एक चोटा चमच में इसमें आड़ करूँगी जीरा पाउडर मैं इसमें हल्दी पाउडर नहीं आड़ करी हूँ आप चाहे तो आड़ कर सकते हैं आगे मैं आपको बताऊंगी कि क्यों मैंने इसमें हल्दी पाउडर आड़ नहीं किया है और एक चोटा चमच ही मैं इसमें चाट मसाला भी आड़ कर दूँगी अब हम इसमें स्वाद के नुसार नमक आड़ कर देंगे अभी तक मैंने इसमें किसी भी तरह की मिर्ची कर इस्तेमाल नहीं किया है तो नाश्टे को थोड़ा सा चट पटा और तीखा बनाने के लिए मैं हापे इसमें आड़ करी हूँ एक छोटा चमच चिली फिलेक्स अगर आपके पास यह नहीं है तो आप इसकी जगा पे हरी मिर्ची या फिर लाल मिर्च का पाउडर भी आड़ कर सकते हैं अब थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करते वे इसका गाणा सा घुल तयार कर लेते हैं पानी को थोड़ा थोड़ा करके यह आड़ करते जाए और मिक्स करते जाए तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी आज़ करते उविए अच्छा गाणा सा गोल में ने इसका रेडी कर लिया है तो जिस तरह का बैटर होता है पकोड़े के लिए उसी तरह का बैटर आपको रेडी करना है अब हम नाश्टे को fluffy बनाने के लिए इसमें आड़ करेंगे एक चोथाई छोड़ा चममच baking soda baking soda को activate करने के लिए थोड़ा सा पानी उपर से डाल देंगे और mix कर लेंगे इसे जो अमारा नाश्टा है काफी ज़ादा spongy और fluffy बनेगा तो देखिए baking soda को mix कर लिया है मैंने इसकी consistency आप देख सकते हैं batter की इस तरह की होने चाहिए अब हम इसे steam करेंगे इसलिए मैंने आप एक cake tin लिया है इससे steam करने के लिए आप कोई भी kattori ले सकते हैं या कोई भी button ले सकते हैं मैंने आप एक round shape की cake tin लिया है जिसे मैंने अच्छे से तेल से grease कर लिया है oil से grease करने से सारा नास्ता steam होने के बाद बहुत आसानी से बाहर आ जाएगा अब हम cake tin जो हमने grease किया है उसमें डाल लेंगे batter और सारा batter डालने के बाद हम थोड़ा सा इसा tap कर लेंगे ताकि जो भी इसके नीचे में air bubbles हो वो निकल जाए अब हम इसे steam करेंगे तो मैंने एक button ले लिया है जिसमें पानी उबल चुका है पानी डालने के बाद उबाल लें उसके उपर से कोई भी छनी या फिर कोई भी तरह की जाली रख दें उसके अंदर डाल लेंगे इस तरह से यह जो tin है उसके उपर से हम lid लगा देंगे और इससे steam होने देंगे लगबग 15-20 मिनट तक के लिए low to medium flame पे 15-20 मिनट के बाद धकन हटा देंगे और आप देख सकते हैं यह काफी अच्छा से पकावा नजर आ रहा है एक बार चेक कर लेते हैं हलका सा तो उंगलियों की मदद से चेक कर लेंगे यह देखिए उपर की सता इसकी बिल्कुल भी गिली नहीं है आप चाहे तो किसी चाकू या फिर किसी टुटपिक की सायता से भी चेक कर सकते हैं तो गैस को आफ कर देंगे और इससे निकाल कर हलका थंडा कर लेंगे तो देखिए मैंने इसे पांच मियाट तक हलका सा थंडा कर लिया है अब हम इसे डिमोल्ड करेंगे तो आप चाहे तो इसके साइट पहले चाकू की मदद से छोडा लें बट मैं इसी तरह इसे निकालूंगी बहुत इसलिए ऐसे भी निकल जाता है और थंडा होने के बाद यह अच्छे से और भी सेट हो जाएगा तो इसे डिमोल्ड करने के लिए उपर से एक प्लेट रखेंगे और इसे उल्टा कर लेंगे और हलका सा टैप करते ही इसलिए निकल आएगा ये देखिए कितना अच्छा नाश्टा हमारा तयार हुआ है इसलिए निकल आया और काफ बेकिंग सोडा एंट करें हैं। जब भी हम बेकिंग सोडा थोड़ी सी ज़ाधा क्वेंटिटी में किसी भी चीज में एड़ करते हैं जिसमें हल्दी हो। तो वो हल्दी के साथ रेक्शन करके अच्छा कलर नहीं देता है। वो बिल्कुल रैडिस्या हो जाता है। और मैंने नहीं चाहती कि इसका कलर बिल्कुल भी डार्क सा हो जाए, इसलिए मैंने आड नहीं किया था, अब मैं इसे ट्राइंगल शेप में कट कर लूँगी, आप किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं, और मैंने इसे कट कर लिया है, और आप देख लीजे, कितना अच्छा और स्व अच्छा आए, बहुत स्वाधिस्ट लगती है, बट मैं इसे थोड़ा सा और टेस्टी और क्रिस्पी बनाने वाली हूँ, तो मैं इसे थोड़ा सा फ्राइ कर लूँगी, तो एक पैन में थोड़ा सा तेल ले लिया है मैंने, इसे शैलो फ्राइ हम करेंगे, अब हम इसमें डाल देंगे, आदा चोटा चमच काले वाले तील, आप इसकी जगह पे ससु के दाने भी इस्तिमाल कर सकते हैं, या फिर सफेद वाले तील का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, इसे लुक और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छा आता है, अब हम इसके उपर से नाश्टे को डाल द और इसे लगबक 2-3 मिनाट तक मेडियम फ्लेम पे उलट पलट करते हुए फ्राइ कर लेंगे, और जब ये बहुत अच्छा से क्रिस्पी से गोल्डेन ब्राउन कलर के फ्राइ हो जाएं दोनों साइट से तब हम इन्हे निकाल लेंगे, ये रिसेपी बहुत ज़्यादा क् आप तक मेरें ब्राइन का नाश्ता बनकर हो चुका है तैयार जोकी बहुत ज़्यादा चटपटा और टेस्टी है आप इसे दो तरह से खा सकते हैं चाहे तो इस्टीम किये वे खा सकते हैं बीना देल के या फिर इस तरह से थोड़े से फ्राइब करके चटपटी क्रिस्प करना ना भूले, so bye bye guys see you soon on my next video, till then take care thanks for watching my videos, thank you so much